हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB group D expected cut off 2022, इससे कम नंबर आ रहे हैं तो रेलवे की नौकरी भूल जाओ। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको मालूम होगा कट ऑफ वीडियो में पहले भी लाया था, लेकिन आप लोगों की लगातार डिमांड की वजह से, यानी कि वीडियो ऑन हाई डिमांड कह सकते हैं, आप लोग फेज़ वाइज कट ऑफ की बात करते हैं, यानी कट ऑफ कितना जाएगा, फिर से मैं कुछ बताऊँ, ठीक है। आप लोग पूछते हैं इस फेज़ का कितना कितना जाएगा, उस फेज़ कितना जाएगा, तो सब कुछ यहाँ बताया जाएगा। वैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कट ऑफ कितना जाने वाला है, यानी कि अगर इतने सब कम पाते हैं तो आपको रेलवे की नौकरी नहीं मिलने वाली है। ये एक कड़वी सच्चाई है। बाकी बताने वाले कोई 90 प्लस भी बताएंगे, कोई कहेंगे बिलो 40 भी जा सकता है, ठीक है। लेकिन आपको मालूम होगा मेरा आज तक का जितना भी प्रीवियस कट ऑफ एक्सपेक्टेशन रहा, प्रेडिक्शन रहा है, वो आप देखें सब सही निकला है। चाहे N T P C C B T one की बात करें, चाहे N T P C C B T two की बात करें, चाहे पिछले ग्रुप डी की बात करें, आप सारा रिकॉर्ड हमारे यूट्यूब चैनल पड़ा हुआ देख सकते हैं। तो यहाँ भी कुछ एग्जैक्ट ही ऐसा ही बात किया जाएगा जिससे बहुत डिफरेंस नहीं आएगा आपके रियल कट ऑफ में, ठीक है। तो फेज वाइज कट ऑफ की बात है तो हम बाद में चर्चा कर लेंगे। वैसे मैं सिंपल सी बात यही कहूँगा कि आपको फेज़ वाइज के पीछे भागना ही नहीं है, क्योंकि आपका एग्ज़ाम आरआरसी वाइज हुआ है, यानी हर एक आरआरसी का अलग अलग कट ऑफ आएगा, तो फेज से उसका कुछ इफेक्ट नहीं पड़ना है। आपके आरआरसी का एग्ज़ाम तीन शिफ्ट में हो या फिर चार शिफ्ट में, ये मैक्सिमम पाँच शिफ्ट कर सकते हैं, इतने में ही हुआ है। यानी कि आपका केवल अपने आरआरसी पे ही डिपेंड करेगा कट ऑफ, बाकी दूसरे आरआरसी पे नहीं डिपेंड करेगा उसके पेपर का लेवल कैसा था कैसा नहीं था, ठीक है। तो जो नॉर्मेशन होगा आपके चार पाँच शिफ्ट का केवल होगा, ना कि सारे शिफ्ट का एक साथ होगा। तो उस चीज़ का टेंशन मत लीजिए कि फेज़ वन का पेपर ईजी था, फेज़ फाइव का टफ था, या फिर फेज़ फाइव का इजी था, फेज़ वन का टफ था, इस सब का चक्कर मत पड़िए। आप केवल अपने आरआरबी पर या अपने आरआरसी पर फोकस करिए। वैसे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि किस आरआरबी का वीडियो सबसे पहले चाहिए। इधर मैं काफ़ी बिजी चल रहा था, इस वजह से मैं वीडियोस नहीं ला रहा था, लेकिन एक बार मैं फिर से फ्री हो गया हूँ, ठीक है। उधर मेरा यूपीपीएससी मेंस था, फिर बीपीएससी पीटी वगैरह था, बहुत सारे एग्जाम्स इधर बीच में थे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, इस वजह से मैं बिजी चल रहा था, लेकिन फिर से इधर फ्री हूँ। तो आप डिमांड कर सकते हैं किस आरआरसी का वीडियो सबसे पहले चाहिए, किस जोन का वीडियो सबसे पहले चाहिए, जिसका कमेंट सबसे अधिक आएगा उसका वीडियो सबसे पहले अपलोड किया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इधर हमारा चैनल काफ़ी डाउन हो गया है, क्योंकि इधर मैं कह सकता हूँ डेढ़ से दो महीना मतलब कि बहुत ज़्यादा ब्रेक ले लिया हूँ इस चैनल से, क्योंकि एग्ज़ाम का थोड़ा सा टेंशन था, मेंस था, तो थोड़ा सा फोकस करना ज़रूरी था। तो मैं आपसे यही कहूँगा फ्रेंड्स, चैनल जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि चैनल अगर ग्रो नहीं करेगा तो फिर कैसे काम चलेगा, कैसे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। मैं ऐसा कहता नहीं हूँ, बट मैं काफ़ी ब्रेक लिया था जिस वजह से चैनल डाउन हो गया है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और दूसरों से भी चैनल जरूर सब्सक्राइब करवाएँ, और इसके साथ साथ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि आपको लगातार नोटिफिकेशन मिलता रहे और हमारे वीडियो लगातार देखते रहे, सबसे पहले देखते रहे, ठीक है फ्रेंड्स। और इसके साथ साथ हमारा एक ऐप है जिसका नाम है Target with Vinay Nirbheek.
इसे ज़रूर डाउनलोड कर लें। ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, डायरेक्टली वहाँ पे आप सर्च करेंगे Target with Vinay Nirbheek तो वहाँ से आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल है, क्योंकि आप जानते हैं अपकमिंग एग्जाम से अपकमिंग वैकेंसीज है, ए एल पी टेक है, R P F S I constable है, या फिर कह सकते हैं R R B J E वगैरह, एस एस सी वगैरह, सारे वैकेंसी आने वाली है, तो उन सब का कोर्स वगैरह सब कुछ अवेलेबल है। आप वहाँ पर डिमांड कर सकते हैं कौन सा कोर्स आपको चाहिए, सब आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। बाकी बहुत सारे फ्री सर्विसेज भी हैं, वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ऐप को जरूर डाउनलोड करें। वैसे आप प्ले स्टोर डाउनलोड करें या फिर इसके साथ साथ आपको जो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दिया जाएगा। और बिल्कुल इसी नाम से हमारा एक टेलीग्राम चैनल भी है जो बिल्कुल आप ही के डिमांड पर बनाया गया था, यानी उसका भी नाम है Target with Vinay Nirbheek. इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा, तो आप टेलीग्राम चैनल भी जरूर ज्वाइन कर लें। तो कट ऑफ की बात करें फ्रेंड्स, तो अगर आपको याद हो मैं पिछले वीडियो में क्या बोला था जब फेज़ वन का एग्जाम ओवर हुआ था कि कट ऑफ कितना जा सकता है, तो मैं आपसे क्या कहा था कि यूआर कैटेगरी का जो कट ऑफ है फ्रेंड्स वो 55 से 70 के बीच रहने वाला है, यानी कि 55 से नीचे जाने के थोड़े कम चांसेस हैं और 70 के ऊपर तो नहीं जाएगा, चाहे कोई भी जोन हो मेरे ख्याल से, ठीक है। हाँ, अगर नॉर्मेशन बहुत डिफरेंस आता है तो एक दो मार्क्स बढ़ सकता है, लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा कि जो मैक्सिमम जो रेंज है वो 55 से 70 के बीच ही रहने वाला है। अब किस जोन का 55 रहेगा फिर किस जोन का 70 रहेगा वो मैं अभी इसमें नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि हर एक जोन का अलग अलग डेटा मुझे कलेक्ट करना पड़ेगा कि वहाँ पे कितनी वैकेंसी है, कितने फॉर्म पड़े हैं, कितना अटेंडेंस रहा है, पेपर का लेवल उस टाइम कैसा था उस शिफ्ट का, उस आरआरसी का शिफ्ट का, ये सब कुछ देखना पड़ेगा। उसके बाद में बता पाऊंगा कि इस जोन का कितना कट ऑफ जा सकता है, उस जोन का कितना कट ऑफ जा सकता है। मैं फिर से यही कहूँगा फेज़ वाइज चक्कर में ना पड़े, कट ऑफ सबका अपना अपना अलग अलग है, सारे आरआरसी का अलग अलग है, ठीक है। इसका फेज का कोई इफेक्ट यहाँ पे नहीं पड़ने वाला है, जो भी इफेक्ट पड़ेगा नॉर्मेशन का पड़ेगा, आपके निगेटिव मार्किंग का पड़ेगा। देखिए करने वाले तो बहुत से लोग केवल पचास क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, बहुत से लोग पूरे सौ भी अटेम्प्ट कर लिए हैं, तो आपको इससे मतलब नहीं है, केवल आपको अपने से मतलब होना चाहिए। अब बहुत से लोग पूछ रहे हैं अभी से क्या मैं फिजिकल का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दूं, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं फिजिकल में आपको अच्छा खासा समय मिलने वाला है, अभी से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप किसी और एग्जाम पर फोकस करिए, कोई और रिटन एग्जाम होगा उसकी तैयारी करिए। इसका फिजिकल बहुत टफ नहीं होता है, क्योंकि मैंने फिजिकल क्लियर किया है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो इसका फिजिकल बहुत टफ नहीं होता है, बहुत आसान होता है। एक किलोमीटर दौड़ना होता है चार मिनट पंद्रह सेकंड में, जो लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट लोग कर ही लेते हैं। और थर्टी फाइव के जी का वजन उससे पहले उठाना होता है, जो सौ मीटर से लेके चलना होता है दो मिनट में, वो भी बहुत आसान होता है। जब मेरे से दुबला पतला बंदा उठा सकता है तो आप लोग भी उठा सकते हैं। हाँ, उसके बाद जो फिजिकल कौन दौड़ में कौन फैलता है, जो थोड़े मोटे होते हैं, ठीक है, उन्हें थोड़ा प्रॉब्लम होता है। जो थोड़े मोटे हैं उन्हें पहले से प्रिपरेशन करना चाहिए। बाकी कट ऑफ को लेकर के नहीं डरना है। अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपके 60 मार्क्स बन रहे हैं, तो आपको डेफिनेटली फिजिकल का प्रिपरेशन करना चाहिए, चाहे कोई भी जोन हो, ठीक है। क्योंकि सिक्सटी तक चांसेस बनेंगे ऑलमोस्ट जोन के, ठीक है, मैक्सिमम जोन्स के। वैसे मैं बता ही दिया हूँ जो यूआर का जो रेंज है 55 टू 70 के बीच रह सकता है। ओबीसी का इसे दो तीन मार्क्स कम कर सकते हैं, एससी का इसे ऑलमोस्ट सात आठ मार्क्स कम कर सकते हैं, ईडब्ल्यूएस का भी सात आठ कम कर सकते हैं और एसटी का भी दस बारह मार्क्स कम कर सकते हैं। लेकिन यूआर का जो है 55 से 70 के ही बीच रहने वाला है, इससे बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि आप मेरा पुराना भी प्रेडिक्शन देख चुके हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो मैं समझ सकता हूँ, मतलब इतना कह सकता हूँ कि अब आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं zone wise cut off video चाहिए तो फ्रेंड्स प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट से भर दीजिए कि कौन से जोन का कट ऑफ सबसे पहले चाहिए, और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं बोला ना मैंने ब्रेक लिया था तो बहुत से लोग चैनल को छोड़ दिया, अनसब्सक्राइब कर दिया, उन्हें लगा मैं चैनल छोड़ दिया यूट्यूब पर काम ही नहीं करूँगा। तो ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स, बस एग्जाम था, थोड़ा सा मैं बिजी था, लेकिन अब आप लोग के सपोर्ट की ज़रूरत है ताकि चैनल एक बार फिर से ग्रो कर सके, फिर से आगे बढ़ सके, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग ऐसे ज़रूर करेंगे, दूसरों सब्सक्राइब भी करवाएंगे और इसे अदर ग्रुप्स में शेयर भी करेंगे, मैक्सिमम ग्रुप्स शेयर भी करेंगे, चाहे आपका एफ बी ग्रुप हो, चाहे टीजी ग्रुप हो, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो, कोई भी ग्रुप आप शेयर करेंगे ताकि मैक्सिमम लोग सब्सक्राइब कर सके और बेल आइकन प्रेस कर सके। क्योंकि बहुत से लोग होता है ना सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस नहीं करते हैं, फिर नोटिफिकेशन नहीं मिल, मिल पाता है, फिर कहते हैं कि मेरा ये वीडियो का डिमांड था, आपने वीडियो अभी तक अपलोड नहीं किया, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी पब्लिश हो चुकी होती है, अपलोड हो चुकी होती है, ठीक है फ्रेंड्स। आप लोग बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, अगर पहले से सब्सक्राइब कर लिए तो भी बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि बहुत से लोग होते हैं चैनल सब्सक्राइब किए रहते हैं और बाद में फिर बेल आइकन प्रेस नहीं करते, फिर भूल जाते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बेल आइकन प्रेस कर ले, चाहे पहले सब्सक्राइब किए चाहे आप नया सब्सक्राइब कर रहे हैं, ठीक है। बेल आइकन प्रेस करना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले, और आपको नोटिफिकेशन मिलेगा तभी आप जल्दी देख पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ ये पूरी बात समझ में आ गई होगी, पूरा कट ऑफ का प्रेडिक्शन समझ में आ गया होगा, कट ऑफ कहाँ से कहाँ रेंज करेगा, यानी कितने रेंज के बीच रहने वाला है, और आपको आगे क्या करना है, अभी फिजिकल की तैयारी करनी है कि नहीं करनी है, ये बात भी अभी आपको क्लियर हो गया हो, ठीक है। मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स, अभी आपका आज एट अक्टूबर है, अभी आपका आंसर की आएगा, फिर उस पर ऑब्जेक्शन लिया जाएगा, फिर फाइनल आंसर की और रिजल्ट आएगा, जिसमें टाइम लगने वाला है, ठीक है। तो फिजिकल के लिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिजिकल नॉर्मली ठंडी के बाद ही होता है, पिछले बार भी ऐसा ही हुआ था, इस बार भी ऐसा ही होगा। अब जो सर्कुलर वगैरह वायरल हो रहा है उस पर आप ध्यान मत दीजिए, कहने को बहुत कुछ कहते हैं बट कर नहीं पाते हैं, ठीक है। जो रियलिटी है, जो मैं आपको पहले कैलेंडर दे चुका हूँ उसी के अकॉर्डिंग काम होने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।